Hey guys, welcome to my channel. मैं हूँ सरिता, Cook with sari में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं anar juice. तो चलिए दोस्तों आज का Recipe हम शुरू करते हैं। सबसे पहले ताज़ा ताज़ा अनार लेंगे। मैंने यहाँ पे 200 ग्राम अनार लिया है। अब इसमें सारा इंग्रेडिएंट हम ऐड करेंगे। सबसे पहले एक स्पून शुगर ऐड करेंगे, उसके बाद थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करेंगे एंड उसके बाद हम थोड़ा सा Black सॉल्ट ऐड करेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पुदीना पत्ता। उसके बाद हम इसको अभी ग्राइंड कर देंगे। उसके लिए हम पहले ग्राइंडर का जार लेंगे और ये जो सारा इंग्रेडिएंट्स हमने मिला के रखे हैं, ये सारा इंग्रेडिएंट हम ग्राइंडर के जार में ऐड कर देंगे। उसके बाद हम इसमें एक छोटी ग्लास वाटर ऐड करेंगे और बस हम इसको अभी ग्राइंड कर देंगे। अच्छे से ग्राइंड हो चुका है। अब हम एक बाउल लेंगे, उसके बाद हम ये सारा जूस इस बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। देखिए कितने अच्छे से ग्राइंड हो चुका है। अब हम इसमें बस थोड़ा सा नींबू निचोड़ेंगे। नींबू का ऐसे आधा टुकड़ा लेंगे, बस अब हम इसको अच्छे से निचोड़ लेंगे। नींबू का रस अच्छे से हम मिला लेंगे। इसमें और कुछ भी हमें ऐड नहीं करना है। अब बस आखिरी काम बचा है जो कि हम इसको अच्छे से छान लेंगे। उसके बाद हम एक बाउल लेंगे, उसके बाद एक छन्नी लेंगे जिसमें हम छानेंगे। ये सारा जूस हम ऐसे छान लेंगे। अगर आपके पास बड़ा वाला छन्नी हो तो आप उसके सहारे छान सकते हो। मेरे पास नहीं था इसलिए मैंने ये छोटा वाला छन्नी यूज़ किया। और देखिए ये सारा जूस बहुत ही आसानी से कलेक्ट हो चुका है। स्पून के सहारे ऐसे चला चला के हम सारा जूस निकाल देंगे और ये जो खद्दे बचे हैं हम उसको फेंक देंगे। फिर से हम जो बाकी का बचा था वो सारा जूस हम छान लेंगे। और ये देखिए हमारा ये सारा जूस कलेक्ट हो चुका है, हमारा जूस तैयार है। अब हम क्या करेंगे, एक छोटी सी प्लेट लेंगे, उसमें थोड़ा सा सॉल्ट एंड थोड़ा सा रेड चिली पाउडर ऐड करेंगे। अब इसको अच्छे से मिला लेंगे और हमारा ये जो मसाला बनके तैयार है इसको हम ग्लास के एज में कोट करेंगे। ऐसी एक कोई भी ग्लास ले लेंगे, इसके एज में हम पहले नींबू का रस लगाएंगे। इसे देखिए ऐसे नींबू का रस लगा लेंगे। उसके बाद हम इसके एज को ऐसे जो नमक और मिर्च पाउडर है उसके साथ अच्छे से कोट कर लेंगे। ऐसे ग्लास को थोड़ा घुमा घुमा के हम इसको अच्छे से कोट कर लेंगे। देखिए ग्लास का एज अब बहुत ही अच्छा दिख रहा है, ग्लास तैयार है हमारा। अब हम क्या करेंगे, इसके फ्रंट में ऐसे छोटा सा नींबू का टुकड़ा ऐसे लगाएंगे।
और बस अब हम इसमें आइस क्यूब्स ऐड कर देंगे। आपको जितना ठंडा चाहिए, जितना आइस क्यूब्स आपको चाहिए, इतना आप आइस क्यूब्स ऐड कर सकते हो। उसके बाद हम इसमें ये जो Juice बना के रखे थे, ये Juice हम इसमें ऐड कर देंगे। अब हम इसको थोड़ा सा गार्निश करने के लिए थोड़ा सा पुदीना पत्ता हम इसके ऊपर ऐसे रख देंगे बस। और हमारा ये तैयार है anar juice. गर्मी के मौसम में इसे ठंडा ठंडा anar juice मिल जाए तो वही बात ही कुछ अलग होगी, बहुत ही आराम मिलेगा। तो फ्रेंड्स, ये anar juice आप सबको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताएगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक का बटन ज़रूर दबाए और मुझे कमेंट में ज़रूर बताएँ कि आप सबको कैसा लगा। और ऐसे गर्मी के सीज़न में आप ये ठंडा ठंडा Juice सबको सर्व कीजिए, सबको पसंद आने वाला है। और ये Recipe आपको अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करना बिल्कुल भी ना भूले। मैं ऐसे ही आप सबके लिए बहुत ही यूनिक Recipe लेके आऊँगी। वीडियो के एंड तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। फिर हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नए Recipe के साथ। तो अगर ये Recipe पसंद आया तो लाइक कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूले और मेरे channel पे नए आए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले। Thank you.